नमस्कार, मैं हूं धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. Arnab Goswami Arnab Goswami के बारे में इलियास ने जो ये टिप्पणी की थी वो सच साबित हुई। इलियास ने पहले ही कह दिया था कि आप जो भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं, जो व्यवहार आप कर रहे हैं, ये व्यवहार, ये भाषा आपको जेल जाने से नहीं बचा सकती। आपका अंतिम पड़ाव जेल होगा और जिस तरह से पत्रकारिता को आप तार तार कर रहे हैं, इसके लिए आपको जेल जाना ही पड़ेगा। और Arnab Goswami आखिरकार जेल की सलाखों के पीछे पहुंच गए। लेकिन Arnab Goswami के जेल जाने के बाद में रिपब्लिक भारत की पूरी टीम जो है, रिपब्लिक भारत चैनल जो है, Arnab Goswami की जो वकील है, वो लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं। और देश के बड़े नामचीन वकील हरीश साल्वे जो हैं वो Arnab Goswami की तरफ से पैरवी कर रहे हैं, लेकिन Arnab Goswami को जमानत नहीं मिल रही। हमने कल भी आपको खबर दिखाई थी, बॉम्बे हाई कोर्ट ने Arnab Goswami को जमानत देने से इनकार कर दिया था और उल्टा फटकार लगाने का काम किया था। फटकार लगाने का काम किया था। जिस तरह से Arnab Goswami जो हरकतें कर रहा था, जो व्यवहार कर रहा था, उसके लिए फटकार लगाई गई थी और कहा गया था कि ये आपका स्टूडियो नहीं है, ये कोर्ट है, यहां पर सीधे खड़े रहिए, एक आरोपी की तरह से खड़े रहिए। Arnab Goswami अपने मोबाइल फोन से जो है वो रिकॉर्डिंग बनाने की कोशिश कर रहा था, कोर्ट ने फटकार लगाई थी। लेकिन आज सुनवाई होनी थी, आज सुनवाई होनी थी, दोपहर तीन बजे जो है वो सुनवाई हुई, लेकिन आज भी Arnab Goswami खाली हाथ रह गया। Arnab Goswami को आज भी जमानत नहीं मिली और Arnab Goswami को फिर से उसकी रात जो है वो जेल के अंदर ही कटेगी। ये खबर आप देखिए, Arnab Goswami को हाईकोर्ट से नहीं मिली राहत, आज भी रात सलाखों के पीछे ही रहेंगे। Arnab Goswami की रात जो है वो सलाखों के पीछे ही गुजरेगी। कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका की सुनवाई को कल तक के लिए टाल दिया है। कोर्ट के इस फैसले के बाद अर्नब को आज की रात भी जेल में ही गुजारनी पड़ेगी। मामले में कल 12 बजे सुनवाई होगी, जिसमें पीड़ित पक्ष को भी सुना जाएगा। बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा है कि वो इस पूरे मामले में जो पीड़िता है, अन्वय नाइक की जो पत्नी है और उनकी बेटी है, पीड़िता के पक्ष को भी जो है वो सुनने का काम करेगा। बॉम्बे हाई कोर्ट में शुक्रवार को Arnab Goswami की जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस ने पूछा कि क्या मजिस्ट्रेट के आदेश को सेशन कोर्ट में चुनौती दी गई है, जिसका जवाब हरीश साल्वे ने हां में दिया। जिसके बाद जस्टिस ने कहा कि हम यह नहीं जानते कि सेशन में क्या फैसला होगा। इस पर हरीश साल्वे ने कहा कि मेरा मुवक्किल जेल में है। साल्वे ने कहा कि मैं कुछ आदेश दिखाना चाहता हूं, क्योंकि सीजीएम ने नोट किया है कि मामले को फिर से खोलना की, खोलने की अनुमति नहीं ली गई। हरीश साल्वे ने जो है, हरीश साल्वे देश के बड़े वकील हैं, हरीश साल्वे ने जो है कुलभूषण जाधव का भी जो है पैरवी की थी, लेकिन अब जो है Arnab Goswami के मामले में हरीश साल्वे कुछ खास करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं, क्योंकि मामला ही इतना पेचीदा है। आपको एक वीडियो दिखाते हैं दीपक शर्मा की, इनकी कई सारी वीडियो हमने आपको पहले भी दिखाई है। दीपक शर्मा की आप ये वीडियो देखिए, किस तरह से शख्स जो है महाराष्ट्र सरकार को लेकर के, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को लेकर के किस तरह से आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है और किस तरह से उद्धव ठाकरे को जो है वो खुले खुले चुनौती दे रहा है। और जब इन पर कार्रवाई की जाएगी, ऐसे ही जो आपको याद होगा कि Arnab Goswami भी ऐसे ही चिल्लाता था कि मुझको गिरफ्तार करके दिखाओ तो अगर तुम में हिम्मत है। लेकिन जब पुलिस उसके घर पर पहुंची तो क्या हाल हुआ था वो भी आपने देखा। दीपक शर्मा के आप ये वीडियो देखिए कि किस तरह से दीपक शर्मा जो है वो महाराष्ट्र की सरकार को, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को जो है किस तरह से आपत्तिजनक बातें कह रहे के अंदर एक नया ट्रेंड स्थापित किया जा रहा है। नया ट्रेंड ये है कि आप किसी के बारे में उल उजूल बातें बोलिए, किसी के बारे में अनाप शनाप बातें बोलिए, किसी को भी जो है उल्टा सीधा कहिए, आपके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी, आपको सम्मानित किया जाएगा, आपको ऊंचे ऊंचे पदों पर बैठाया जाएगा। और यही ट्रेंड जो है, इसी ट्रेंड का इस्तेमाल जो है दीपक शर्मा जैसे लोग कर रहे हैं, इसी ट्रेंड का इस्तेमाल जो है वो Arnab Goswami जैसे लोग कर रहे हैं। किस तरह से जो है ये लोग जो है खुलेआम जो है वो इस ट्रेंड का इस्तेमाल करके ऊंचे ऊंचे पदों पर बैठ रहे हैं, ये सब आपके सामने है। लेकिन मीडिया, जिसका हिस्सा Arnab Goswami है, क्या मीडिया का दायित्व यही है जो Arnab Goswami कर रहे थे? क्या Arnab Goswami जिस पत्रकारिता के आज दुहाई दे रहे हैं, क्या उस दुहाई को जो है वो पहले ही खत्म नहीं कर चुके हैं? क्या उस पत्रकारिता का पहले ही वो गला घोट नहीं चुके हैं? ये सवाल पूछा जाना चाहिए। आपको दिखाते हैं श्वेता सिंह और अंजना ओम कश्यप। अंजना ओम कश्यप और श्वेता सिंह ने एक इंटरव्यू लिया जेपी नड्डा का, और किस तरह से मीठे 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 रसगुल्ले से भी ज्यादा मीठे जो है वो सवाल पूछे, पत्रकारिता को तार तार किया है। और इसी तरह से पत्रकारिता के नाम पर प्रोपेगेंडा ये लोग कर रहे हैं। Arnab Goswami भी उसका एक उदाहरण है, लेकिन Arnab Goswami आज जेल के अंदर है और बाकी सब लोग जो हैं वो अभी बाहर हैं। सवाल यही है कि पत्रकारिता के नाम पर कब तक ये लोग प्रोपेगेंडा फैलाते रहेंगे और कब तक जो है इसी तरह की उलझुल बातें, जिस तरह की बातें जो है वो Arnab Goswami कर रहा था और अब Arnab Goswami जेल के अंदर है तो फिर ये पत्रकारिता की दुहाई देंगे। जब आपको पत्रकारिता करनी होती है तब आप प्रोपेगेंडा करते हैं, और जब आप प्रोपेगेंडा करते हुए फंस जाते हैं तब आप पत्रकारिता की दुहाई देते हैं। यह है क्रोनोलॉजी। लेकिन Arnab Goswami जेल के अंदर है, जेल में ही उनकी रातें कट रही है, मच्छर काट रहे हैं कि रातें जो है उस चैन से कट रही है, ये तो Arnab Goswami खुद जानता है और आप अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन सवाल यही है कि जमानत के लिए Arnab Goswami छटपटा रहा है, लेकिन कोर्ट ने जमानत देने से साफ तौर पर इनकार कर दिया है और Arnab Goswami कम से कम जो है वो 18 नवंबर तक 14 दिन की न्यायिक हिरासत में जरूर रहेगा, ऐसा साफ तौर पर दिख रहा है। आपकी राय क्या है इस पूरी खबर को लेकर के? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स के जरिए हमें जरूर दें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।